Hello friends, welcome to my channel. Friends, मेरे पास किसी ने एक कमेंट किया था कि मिट्टी के pH को कैसे पहचानें, तो आज का टॉपिक यही है कि pH होता क्या है, प्लांट की सॉइल से इसका क्या संबंध रहता है, इसके ज़्यादा या कम होने से हमारी मिट्टी को क्या फ़र्क पड़ता है और इसको कैसे ठीक किया जा सकता है, इसको ठीक करना क्यों ज़रूरी है। फ्रेंड्स, टॉपिक के बारे में बात करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि सारी जो भी मेरी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अगर आपको प्लांट को हेल्दी रखना है तो वीडियो को आप पूरा देखिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि pH क्या होता है। pH का मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन, यानी हाइड्रोजन की शक्ति। हाइड्रोजन के जो कण होते हैं किसी चीज़ में उसकी एसिड और एल्कलाइन को बताते हैं। मतलब अगर किसी लिक्विड या थिंग का pH वन और टू है तो वह एसिडिक है, और अगर pH थर्टीन या फोर्टीन है तो वो एल्कलाइन है। अगर pH सेवन है तो वह न्यूट्रल होता है, और pH सेवन सबसे बेस्ट होता है हमारे प्लांट्स के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी मिट्टी का pH सेवन है तो पानी, पानी का सॉरी पानी ना तो एसिडिक है और ना ही एल्कलाइन। इसी तरह मिट्टी में भी pH level ठीक होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर मिट्टी का pH बहुत कम हो जाता है तो मिट्टी हमारी एसिडिक हो जाती है। एग्जाम्पल, अगर हमारे पेट में ज़्यादा एसिड बन जाएगा तो एसिडिटी हो जाती है ना, और कभी-कभी पेट में तो इसकी वजह से अल्सर भी बन जाता है। वैसे ही हमारे पौधों के लिए भी हाई एसिड जो है खतरनाक होता है और हाई एल्कलाइन होना भी उसकी मिट्टी के लिए खतरनाक होता है। अगर pH बहुत ज़्यादा हो जाता है तो मिट्टी जो है एल्कलाइन यानी खारी हो जाएगी, यानी मिट्टी में हाइड्रोजन आयन की क्वांटिटी कम हो जाएगी और प्लांट को ज़रूरी आयन्स जो है नहीं मिल पाएंगे। अब हर प्लांट की सॉइल का pH जो है अलग-अलग होता है, लेकिन ज़्यादातर प्लांट प्लांट जो है सिक्स पॉइंट सेवन से सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव के pH तक ही बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। अब pH की पहचान क्या होती है? यदि आपके प्लांट को जो है सही समय पर आप अपने खाद दे रहे हैं, पानी दे रहे हैं, फिर भी प्लांट की नई पत्तियां हल्के कलर की आ रही हैं, जैसे मेरे प्लांट में आ रही हैं, पत्तियों के रेशे आपको डार्क दिखाई देते हैं, लेकिन जो बाकी का हिस्सा है वो लाइट है, तो आप समझ जाइए कि आपकी मिट्टी में कुछ प्रॉब्लम है। और ये जो है कभी-कभी आपकी मिट्टी में नाइट्रोजन और मैग्नीशियम या आयरन की कमी से भी होता है, लेकिन अगर मिट्टी का pH ठीक नहीं है तब भी आपका प्लांट जो है ये सिस्टम दे, देता है। मेरे प्लांट जो है काफ़ी प्लांट में यही प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि इस बार फैब में मैंने अपने पौधों को प्रॉपर सॉलिड फर्टिलाइज़र नहीं दिया है, नहीं तो मुझे इसको चेक करने की कभी भी ज़रूरत नहीं होती है। मैं अपने प्लांट में साल में दो बार फर्टिलाइज़र डालती हूँ, तो इस, इस बार ना करने की वजह से ये प्रॉब्लम आ गई है। और मैं जो हूँ अपने हर प्लांट में हर साल थोड़ी सी फिटकरी मिला देती हूँ, जिसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर शेयर भी किया हुआ है। तो इसी की वजह से भी मेरे को लगता है pH मेरे प्लांट की मिट्टी में ये प्रॉब्लम आ रही है।
और बाकी के जो फर्टिलाइज़र का pH अगर आपका बिगड़ा हुआ है तो बाकी के जो भी आप फर्टिलाइज़र डालते हैं उसका आपके प्लांट पर असर नहीं होता है। तो मैंने देखिए ये pH मीटर मंगाया है अमेज़ोन से। पहले मैं सोचती थी ये बहुत महंगा आता है, लेकिन ये मेरे को 550 में मिल गया है बहुत ही आसानी से और बहुत ही अच्छा गैजेट है फ्रेंड्स, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। आज मैं पहली बार इसे यूज़ कर रही हूँ। आज मैं इसी गैजेट से अपने प्लांट का pH level check करूँगी, प्लांट की मिट्टी का। तो देखिए इसको यूज़ करने के पहले आपके प्लांट की मिट्टी जो है वो गीली होनी चाहिए। मैंने इसमें जो है अभी थोड़ी देर पहले ही पानी दिया है और अगर आप सूखी में डालेंगे तो इसको ये आगे से टूट टूट सकता है। इसमें जो है दो आगे से रॉड दी हुई है, एक एल्युमिनियम की और एक जो है ये तांबे की रॉड करके दी हुई है। इस तरीके से आपने मिनिमम दो इंच तक इसको लगाना है और फिर थोड़ी देर वेट करना है। इसमें तीन चीज़ें हम चेक कर सकते हैं। सबसे पहले ये pH check कर रही हूँ मैं इसमें। तो pH जो है मेरे प्लांट का आठ आ रहा है। थोड़ी देर इसको लगा रहने देना है, उसके थोड़ी देर बाद ये जो है अपनी रीडिंग स्टार्ट करता है। तो आठ आ रहा है, इसका मतलब मेरे इस प्लांट की मिट्टी एल्कलाइन है। ये मेरा मोगरा का प्लांट है और इस प्लांट को एसिड सॉइल पसंद है, तो मैं जो हूँ इसकी मिट्टी का ट्रीटमेंट करूँगी। वो कैसे कर सकते हैं हम अपने प्लांट की मिट्टी का ट्रीटमेंट, वो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी कि अगर आपके प्लांट की pH ख़राब है तो आप कैसे उसको ठीक कर सकते हैं। तो इसकी मिट्टी जो है एल्कलाइन है। नेक्स्ट बीच में हम चेक कर सकते हैं लाइट के आपके प्लांट की मिट्टी में नीचे तक कितनी लाइट जाती है। तो अगर आप, मैंने देखिए लाइट पर इसको किया है तो वो भी इसमें ठीक जा रही है और उस सबसे लास्ट में जो है मॉइस्चर लेवल चेक कर सकते हैं। और ये तो पूरा वेट ही है क्योंकि मैंने पानी ही अभी अपने प्लांट में दिया है। इसी तरीके से ये मुझे गैजेट गैजेट जो है बहुत ही अच्छा लगा। आप इसको मंगा सकते हैं, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। मैं किसी को प्रमोट नहीं कर रही हूँ, मैंने सिर्फ अमेजोन पे सॉइल pH मीटर करके सर्च किया था, उससे आ गया था। पहले मुझे बहुत महंगा लगता था कि बहुत ही महंगा आता है, लेकिन 550 है। अगर आपके पास ढेरों प्लांट है तो आप इसको, आपके पास ये ज़रूर होना चाहिए। स्पेशली सर्दियों में ये जो है आपके मिट्टी का मॉइस्चर लेवल भी चेक कर सकता है ताकि आप ओवर वाटरिंग ना करें। मैं जो हूँ इसको हर प्लांट में अपने जो जो मुझे लग रहा है लगाकर चेक कर रही हूँ। दूसरी तरीका फ्रेंड्स ये है कि आप जो है ऑनलाइन आप लिटमस पेपर मंगा सकते हैं और लिटमस पेपर और डिस्टिल वाटर का यूज़ करके आप अपने जो है प्लांट की मिट्टी का pH जो है चेक कर सकते हैं। लिटमस पेपर आपको ऑनलाइन बड़ी ही आसानी से मिल जाता है और डिस्टिल वाटर जो है, जो हमारे घर में इन्वर्टर होते हैं, बैटरी होते हैं, उसमें पानी देने के लिए हम वो डिस्टिल वाटर डालते हैं। आप जो है अपने पॉट की मिट्टी जो है दो इंच नीचे से लें और उसे थोड़े से डिस्टिल वाटर में मिलाकर लिटमस पेपर की एक स्ट्रिप निकालकर उस पेपर को डिप करें और pH level का उस pH level check करने के लिए उसके साथ में जो एक कलर चार्ट आता है उससे आप चेक कर सकते हैं, जो भी वो कलर का होगा इसका मतलब आपके प्लांट की मिट्टी का pH उतना है। लेकिन लिटमस पेपर से जो है कभी-कभी करेक्ट रिजल्ट नहीं मिलता है, इसलिए मैंने ये pH मीटर मंगाया था। अब देखिए इस प्लांट का pH जो है मेरा क्या कहते हैं, ये सात और छः के बीच में आया है, लेकिन इसमें या तो नाइट्रोजन की कमी भी हो सकती है या मैग्नीशियम की। हमारा जो pH है वो 6.5 से 7.5 तक अगर होता है तो वो ठीक होता है, उसमें शायद कुछ और ही कमी है और इसका pH level भी बिल्कुल ठीक आया है। इसका तो क्या कहते हैं, थोड़ी देर में आप देखिएगा मैंने लगाया है और थोड़ी देर में ये जो है अपना चेंज करेगा तो इसका pH छः और सात के बीच में ही आया है। यहाँ पर देखिए, ये धूप की वजह से आपको बिल्कुल नहीं दिख पा रहा है तो छः और सात, और इसकी पत्तियों का कलर देखिए बिल्कुल ठीक है, इसमें मुझे pH वाली प्रॉब्लम नहीं लग रही है। लेकिन जिन जिन प्लांट्स में मुझे ये pH वाली प्रॉब्लम लग रही है उनको मैं चेक करके उनका सोल्यूशन निकालूंगी। तो pH अगर आपके प्लांट का सही नहीं होगा तो आप उसमें कोई भी खाद दीजिए, कुछ भी दीजिए, वो अडॉप्ट नहीं करेगा। प्लांट आपका किसी भी तरीके का फर्टिलाइज़र अडॉप्ट नहीं करेगा। अब हमें ये जानना है कि हम अपनी सॉइल का pH ठीक कर सकते ठीक कैसे करें। उसके लिए आप बहुत सारे तरीके होते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले जो होता है वो है बारिश का पानी। अभी देखिए बारिश तो नहीं है, लेकिन जो हमारे बारिश का पानी होता है वो मिट्टी को नेचुरली एसिडिक बनाता है और मिट्टी का pH जो है हमारे बैलेंस करता है। तभी तो बारिशों में हमारे प्लांट इतने हरे भरे रहते हैं। दूसरी चीज़ फ्रेंड्स ये है कि आप अपने प्लांट्स में टाइम पर खाद डालते रहेंगे। यदि आपके प्लांट में जो है आप टाइम पर सॉलिड खाद डालते रहेंगे तो ये प्रॉब्लम जो है आपके कभी भी नहीं आती है और टाइम टाइम पर लिक्विड खाद भी आप देते रहेंगे हर दो महीने में, एक महीने में। और सॉलिड खाद केवल आपको साल में दो बार डालनी है। तो पत्तियों की जो खाद भी आप अपने प्लांट में दे सकते हैं और पत्तियों की जो हमारे खाद होती है वो हमारे आ, मिट्टी को स्लाइटली एसिडिक बनाती है। तो पत्तियों की खाद भी इसके लिए बहुत ज़रूरी होती है। तो मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि टाइम पर आप अपने प्लांट में खाद देते रहें। तीसरी चीज़ फ्रेंड्स ये है कि आप अपने प्लांट में वाइट विनेगर दें। एक लीटर सफ़ेद सिरका अपने प्लांट में, एक लीटर पानी में सफ़ेद सिरका एक ढक्कन डालकर आप अपने प्लांट में एक बार देंगे और तो आपके प्लांट में जो है ये pH वाली प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। और इसको देने से पहले और बाद में अपने पीएच सॉइल का pH ज़रूर check कर लें। नेक्स्ट जो है वो है कॉफ़ी या चाय पत्ती। हमारे प्लांट की सॉइल का जो है pH बैलेंस करती है कॉफ़ी। और कॉफ़ी के बारे में मेरे चैनल पर ऑलरेडी वीडियो है, आप मेरे चैनल पर जाकर फर्टिलाइज़र वाले प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख सकते हैं। और चाय पत्ती भी मिट्टी का pH ठीक करती है। मैं अपने रोज़ प्लांट में खाद जब बनाती हूँ उसकी तो उसमें चाय पत्ती भी ऐड करती हूँ। और मेरे चैनल पर जो रोज़ प्लांट की फर्टिलाइज़र में जाकर आप देख सकते हैं उसमें मैंने बताया हुआ है चाय पत्ती जो है हमारा एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट होता है अपने प्लांट्स को हेल्दी बनाने के लिए। और आप यूज़ करी हुई चाय पत्ती भी डाल सकते हैं, बस आपने वह चाय पत्ती जो है अच्छे से धोकर उसको बहुत अच्छे से सुखाना है। नेक्स्ट जो आप यूज़ कर सकते हैं वो है नींबू। एक लीटर पानी में आप एक या दो चम्मच नींबू का रस मिलाकर दें, ये भी बहुत अच्छा रिजल्ट देता है क्योंकि इससे भी हमारे प्लांट की मिट्टी जो है एसिडिटी एसिडिक बनती है और आप इसको महीने में एक बार दे सकते हैं। और फिटकरी भी इसका एक बहुत अच्छा सोल्यूशन है। फिटकरी के ऊपर मेरे चैनल पर पूरा वीडियो है, आप जो है सॉलिड फॉर्म में उसको साल में एक बार दे सकते हैं और अगर आपको लिक्विड फॉर्म में देनी है तो तीन महीने में एक बार आप उसको यूज़ कर सकते हैं।
लास्ट में जो चीज़ है वो है वो डैश लकड़ी की राख। उसके ऊपर भी मेरे चैनल पर एक पूरी डिटेल्ड वीडियो है कि उसको हमने कैसे यूज़ करना चाहिए, उसका क्या फ़ायदा होता होता है। तो वो भी आप अपने प्लांट की मिट्टी जब बनाते हैं उसमें आप लकड़ी की खा वो राख मिला सकते हैं। तो जो है फ्रेंड्स, ये कुछ घरेलू उपाय हैं जो मैं अपने प्लांट की मिट्टी को ठीक करने के लिए यूज़ करूँगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। I hope दे ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। Okay, thank you friends.